क्या आपके परिवार में कभी किसी को cancer रहा है? क्या आपको ऐसा लगता है कि आपको भी cancer होने का खतरा है? अगर हाँ तो ये वीडियो आपके लिए है। हेलो दोस्तों, मैं हूं विकास सिंह और DNA forensics laboratory private limited के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसे टॉपिक पे बात करने जा रहा हूं जिससे ना सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया में लाखों लोग अफेक्ट होते हैं और ज़्यादातर को अपनी जानें गंवानी पड़ती हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Cancers की। Hereditary cancers, अगर हिंदी में कहें तो अनुवांशिक cancer, और आम भाषा में कहें तो ऐसे Cancers जो आपकी फैमिली लाइन में रन करते हैं। फ्रेंड्स, हमारे पास रोज़ाना ऐसे लोग आते हैं जिनकी फैमिली में cancer पेशेंट्स रहे हैं और जिनके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिर उनमें Cancers के होने के क्या चांसेस या रिस्क हैं। सरप्राइजिंगली एंड अनफॉर्चुनेटली ज़्यादातर लोगों में Cancers होने के बहुत हाई चांसेस पाए गए हैं। अगर आपकी फैमिली में भी Cancers की हिस्ट्री रही है तो hereditary cancer gene panel test आप ही के लिए है। लेकिन इन सब फैक्ट से आपको घबराने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि अगर समय रहते आप में cancer के risk का पता लग जाता है तो आपका doctor आपके साथ मिलकर एडवांस में ही एक ऐसा प्लान तैयार कर सकता है जिससे आप cancer कॉजिंग फैक्टर से अपने आप को बचा सकते हैं और अपने cancer risk को काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। आइए जानते हैं कि hereditary cancer gene panel या जर्मलाइन mutation टेस्ट क्या है और ये कैसे काम करता है। Cancer या मैलिग्नेंसी सेल्स यानी कोशिकाओं की अनकंट्रोल्ड ग्रोथ को कहते हैं। Cancers आमतौर पर रैंडम होते हैं और कुछ केसेस में hereditary यानी अनुवांशिक होते हैं। इसका मतलब कि अगर फैमिली में किसी पर्सन को cancer है या कभी रहा हो तो उसके बच्चों में भी cancer हो सकता है। Cancer तब होता है जब किसी में carcinoma genes यानी cancer पैदा करने वाले जीन्स में mutation यानी चेंज हो जाते हैं। क्योंकि एक बच्चे को उसका डीएनए अपने माता-पिता से मिलता है, इसलिए जो जेनेटिक mutations माता-पिता के carcinoma जीन्स में थी वही एक बच्चे में भी हो सकती है और इसलिए उस बच्चे में भी Cancers के होने का risk पाया जाता है। जनरली Cancers अपनी शुरुआती स्टेज में कोई सिम्टम या लक्षण पैदा नहीं करते और cancer का पता तब लगता है जब वो अपनी advanced स्टेज में पहुंच जाता है। एक बार advanced स्टेजेस में पहुंच जाने के बाद Cancers का ट्रीटमेंट काफ़ी मुश्किल हो जाता है और ज़्यादातर केसेस में पेशेंट्स की डेथ का risk रहता है। Here's how your hereditary cancer genetic test can help you. Hereditary cancer genetic test का प्राइमरी गोल है carcinoma genes में mutation को डिटेक्ट करना। हम एनजीएस technology का इस्तेमाल करके दिए गए डीएनए सैंपल से आप में ऐसे mutations का पता करते हैं और आपको एक डिटेल्ड रिपोर्ट देते हैं। ये रिपोर्ट आपके doctor को आप में cancer होने के risk की डिटेल्ड इंसाइट्स प्रोवाइड करता है। इस रिपोर्ट के बेस पे आपका doctor आपके लिए एक प्रिवेंटिव प्लान भी तैयार कर सकता है, like diet and lifestyle modification, avoiding the triggering factors of different types of cancers and so on. Now let's discuss which type of cancers are detected with a hereditary cancer genetic test. आपका hereditary cancer genetic test या जर्मलाइन mutation टेस्ट एक कंप्रिहेंसिव पैनल ऑफ टेस्ट्स है जिससे आप ovarian cancer, breast cancer, prostate cancer, colorectal cancer, pancreatic cancer, melanoma यानी skin cancer, blood cancer और दूसरे तरह के Cancers के risk का पता कर सकते हैं। फीमेल्स में ovarian और Breast Cancers के केसेस पिछले कुछ दशकों से बहुत देखे जा रहे हैं। ये Cancers B R C A one and B R C A two genetic mutation से होता है।
BRCA gene test भी hereditary cancer genetic test का ही एक पार्ट है। अगर आपको मई 2013 की एक न्यूज़ याद हो तो आपको पता होगा कि उस साल world famous Hollywood actress Angelina Jolie ने अपने दोनों Breast टिश्यूज़ को डबल mastectomy ऑपरेशन से रिमूव करवा के Breast रिकंस्ट्रक्शन करवाया था। इसके बाद 2015 में उन्होंने प्रिवेंटिव cancer सर्जरी से अपनी दोनों ओवेरीज और फैलोपियन ट्यूब्स को भी रिमूव करवा दिया। उनकी माँ, नानी और परनानी ने भी Breast या Ovarian Cancer से अपनी जानें गंवाई, जिसने उन्हें BRCA जीन टेस्ट करवाने के लिए इंस्पायर किया। उनके brca genes में mutations पाए गए और टेस्ट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग उनमें Breast Cancer का 87% और Ovarian Cancer का 50% risk पाया गया। उन्होंने समय रहते सही एक्शन लिया और अपनी लाइफ को सिक्योर करने में कामयाब हुई। ये सब cancer जेनेटिक टेस्ट से ही पॉसिबल हो सका। In this case the BRCA 1 and 2 gene test. अगर आपने brca जीन टेस्टिंग पे हमारी वीडियो नहीं देखी तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। इसी तरह मेल्स में prostate cancer और मेल्स एंड फीमेल्स दोनों में colon cancer, rectal cancer, pancreatic cancer, blood cancer और skin cancers के risk का पता भी hereditary cancer genetic test से किया जा सकता है। अब सवाल उठता है कि आखिर किस-किस को ये टेस्ट करवाना चाहिए। Hereditary cancer gene panel हर उस पर्सन के लिए है जिसकी फैमिली में cancers की हिस्ट्री है, जो लोग 50 साल या इससे ज़्यादा की उम्र में हैं, बच्चे जो किसी तरह के बर्थ डिफेक्ट्स के साथ पैदा हुए जैसे नॉन cancer skin ग्रोथ्स, कुछ खास एथनिक ग्रुप के लोग जिनमें कुछ स्पेसिफिक तरह के cancers पाया जाना common है। इनके अलावा जिनकी फैमिली में cancers की हिस्ट्री नहीं है, ये टेस्ट उन्हें भी करवाना चाहिए क्योंकि आज के समय में cancers का खतरा ऐसे लोगों में भी है। Now let's discuss the sample collection for a hereditary cancer gene panel test. Germ line mutation test यानी hereditary cancer gene panel test के लिए आपको 4 M L E D T A blood sample देना होता है। E D T A tubes specialised blood collection tubes होती हैं जिनमें blood जमता नहीं है और ख़राब नहीं होता। ज़्यादातर केसेस में हम आपके सैंपल कलेक्शन के लिए अपना एक सैंपल कलेक्टर आपके पते पर भेज देते हैं। अगर आप चाहें तो हमारे किसी कलेक्शन सेंटर पर जाके भी अपना सैंपल दे सकते हैं।
एक बार आपका सैंपल हमारी टेस्टिंग फैसिलिटी में रिसीव होने के बाद हम आपके सैंपल से डीएनए को एक्सट्रैक्ट करते हैं और फिर उसकी डिटेल्ड एनालिसिस करते हैं। टेस्ट कंप्लीट होने के बाद हम आपकी रिपोर्ट आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे भेज देते हैं।
हमारे सैंपल कलेक्शन सेंटर्स आपके एरिया में या आपके एरिया के आसपास कहां-कहां लोकेटेड हैं, ये डिटेल्स आप अपना टेस्ट बुक करने से पहले हमसे पूछ सकते हैं। अपना hereditary cancer genetic test book करने के लिए या टेस्ट से जुड़ी किसी और जानकारी के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पे हमसे सीधे बात कर सकते हैं या हमारी वेबसाइट www.dnaforensics.in पे विजिट कर सकते हैं। So share this video with your friends, family and loved ones. Do subscribe to our channel to stay updated with our newer uploads and don't forget to press the bell icon. Thanks for watching.